Hello, what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to store data in database in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा मेरे चैनल Thapa Technical पे। बताना चाहूँगा गाइस आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है। क्यों? क्योंकि फाइनली गाइस आज हम ये जो भी रजिस्ट्रेशन फॉर्म हमने क्रिएट किया, हालांकि अभी तक हमने यूआई क्रिएट नहीं किया, हम अभी भी अपने बैकएंड पे ही वर्क कर रहे हैं, लेकिन बहुत ही जल्दी ये यूआई भी क्रिएट हो जाएगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अब यूज़र जब भी करेगा रजिस्ट्रेशन, चाहे वो रजिस्ट्रेशन हमारा रिएक्ट के थ्रू यूआई फॉर्म में हो या अगर आपको याद हो तो हम बेसिकली बैकएंड के थ्रू कर रहे हैं, राइट, पोस्टमैन के थ्रू। आप देख ही सकते हो यहाँ पे पोस्टमैन। तो यूज़र जब भी रजिस्टर करेगा ये सारे के सारे डिटेल्स फिल करके, एंड then जब वो करेगा सेंड पे क्लिक, या जब हम यूआई पे काम करके जब क्लिक करेंगे रजिस्टर पे, तो गाइस यूज़र ने जो भी डेटा फिल किया, यूज़र ने जो भी डेटा फिल किया उसको हम अपने डेटाबेस पे स्टोर करेंगे। एंड बूम गाइस सी, आप देख सकते हो डेटा हमारे डेटाबेस पे स्टोर हो चुका है, ठीक है। तो इसको तो अभी मैं डिलीट करके कैसे होगा वो मैं बताने वाला हूँ। एक सेकंड, इसको मैं आप लोगों के लिए थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। ये देखो गाइस यहाँ पे वन मोर टाइम में देखिए, ये mern स्टैक जो है हमारा डेटाबेस का नाम है। ऑलरेडी हमने with the help of user schema, basically simply schema and models, हमने ये कलेक्शन क्रिएट किया था एंड हमने हमारा ये जो डॉक्यूमेंट है उसको डिफाइन किया था। वो वीडियो अभी तक अगर आपने चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। आज अब कैसे यूजर अगर अपना डेटा फिल करता है, सेंड पे क्लिक करता है, अगर हम ये वाले रूट की बात करें that is post method register वाला रूट को, तो डेटाबेस पे कैसे डेटा स्टोर करना है वो आज हम उसकी क्वेरी देखेंगे। एंड ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है। अब यही समझ लो कि अगर मैं यहाँ पे सेंड पे क्लिक कर रहा हूँ using Postman, it's same like कि आपने रिएक्ट के थ्रू जैसे मैंने एक फॉर्म यहाँ पे क्रिएट किया एंड यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करना एंड then यहाँ पे सेंड पे क्लिक करना, बोथ आर सेम. लेकिन I know आपके माइंड में फिर भी चल ही रहा होगा कि ये रिएक्ट का ये जो फॉर्म जो दिखाई दे रहा है, ये यूआई, इसमें वो किस तरीके से हो रहा होगा वो तो आपको बस आने वाले कुछ वीडियो में पता चलने ही वाला है। लेकिन धीरे धीरे हमारा बैकएंड ऑलमोस्ट कंप्लीट होता जा रहा है, ठीक है। और गाइस अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूंगा गाइस, अभी तक अगर आपने मेरे टेलीग्राम का जो ऑफिशियल ग्रुप है उस पर ज्वाइन नहीं किया तो जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। आप देख सकते हो मैंने Instagram पे उसको ऐड करके रखा हुआ है। एंड प्लीज मुझे Instagram पे भी फॉलो कर लीजिएगा। मुझे ज़्यादा नीचे मुझे खाली टेन के फॉलोअर्स चाहिए गाइस, ताकि मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे भी अपने लिंक्स एंड ऑल वो सब शेयर कर सकूँ, ठीक है गाइस। एंड मैं आशा करता हूँ आप मुझे <laughs> जरूर फॉलो करोगे प्लीज। हाँ, एंड एक और चीज़ बताना चाहूँगा गाइस, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए, ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड गाइस आज की वीडियो का एक मिनिमम रिक्वायरमेंट रहेगा कि प्लीज जो complete JavaScript tutorial in Hindi in 2021 वाला जो है, जो मैंने 17 घंटे बहुत मेहनत करके स्पेशली आप लोगों के लिए क्रिएट किया, इस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा, क्योंकि इसमें प्रोमिसेस के बारे में बहुत कुछ मैंने बताया, तो वो प्रोमिसेस आज हमें यूज होने वाला है, ठीक है। सो गाइस अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं बताना चाहूँगा आज वो जो डेटा को हमें डेटाबेस पे जो स्टोर करना था वो हम करेंगे with the help of promises. And then next video में मैं आपको बताऊंगा with the help of async await आप उसको कैसे कर सकते हो, ठीक है। एंड आई थिंक फोल्डर कहाँ गया, mern Thapa YouTube, all right. देखिए सो प्रीवियस वीडियो में हमने इतना देख चुका था, है कि नहीं। एंड अगर आपको नहीं आइडिया कि प्रीवियस वीडियो में हमने क्या देखा था तो गाइस इस प्लेलिस्ट को जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप एक भी वीडियो को मिस नहीं कर सकते। जी हाँ गाइस, आप एक भी वीडियो को मिस नहीं कर सकते, आप सब एकदम स्टार्टिंग से देखिए, सीक्वेंस वाइज से आपको बहुत मजा आएगा। मैं लिख के देता हूँ, कहीं पे भी आप बोर नहीं होंगे, ठीक है। और गाइस तो देखिए ये मेरा रजिस्टर वाला पार्ट है, ठीक है। एंड मैंने आपको दिखाया था कि यहाँ पे अगर मैं आपको लेके चलूँ, इसको कंट्रोल एस सेव करता हूँ, पोस्टमैन मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कल के दिन। अब ध्यान से देखना, ठीक है। यहाँ पे एक बार मैं चल लेता हूँ पहले, तो इसको पहले मैं रन करता हूँ सर्वर को, सी डी मेरा सर्वर, ठीक है, सी एल एस और नोटमॉन ऐप डॉट जी एस। चलो ठीक है, सर्वर मेरा रन कर रहा है इतने पोर्ट पे, कनेक्शन हमारा सक्सेसफुल हो चुका है मोंगोडीबी एटलस के साथ। एंड मैंने ऑलरेडी ये जो मेरा रूट है डेट इज रजिस्टर, ठीक है। ये देखो मैं रजिस्टर पे हूँ, मेरा मेथड पोस्ट है, इट मीन्स कि यूजर डेटा फिल कर रहा है, उसको मुझे गेट करना है, सिंपल, ठीक है। एंड द मोमेंट अगर मैं सेंड पे क्लिक करता हूँ एंड बूम गाइस सी, मुझे सभी के सभी डेटा जो यूजर ने फिल किया था वो मुझे मिल रहा है। ये बहुत अच्छी बात है, डेटा मुझे मिल रहा है, बट वो मुझे मेरे पोस्टमैन पे मिल रहा है एंड मुझे मेरे वो कंसोल पे मिल रहा है। But now what I want, मुझे क्या चाहिए, ये जो भी डेटा मैंने फिल किया वो मुझे मेरे डेटाबेस पे चाहिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड वंस डेटाबेस पे डेटा स्टोर हो गया, देन उस डेटा को हम कभी भी रिट्रीव कर सकते हैं, उसको कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत मजा आएगा। लॉग इन के लिए मुझे सिर्फ then email and then password लगेगा, तो मतलब एक बार डेटा अगर स्टोर हो गया डेटाबेस पे, हमारा काम बहुत ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो वो आज हम देखने वाले with the help of promises, and next video में हम एसिंक अवेट के थ्रू देखेंगे। अभी हम क्या कर रहे हैं कि यूजर ने जो भी डेटा फिल किया बेसिकली पोस्टमैन में, क्योंकि अभी हम ये जो ओरिजिनल हमारा ये जो फाइल है ये तो अभी तक हमने क्रिएट किया नहीं, एंड यूजर ने यहाँ पे जो भी लिखा है ना उसको पाने के लिए भी सेम यही कोड होगा। तो ऐसा नहीं कि पोस्टमैन के लिए हम अलग कोड लिख रहे हैं, यहाँ के लिए अलग कोड, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे जो मैं पोस्टमैन पे सेंड करने पे जो मैं डेटा सेंड कर रहा हूँ, एंड गाइस जब बारी आएगी यू नो रिएक्ट के थ्रू ये इस तरीके का जो यूआई आपको दिखाई दे रहा है, एंड उस समय जब हम डेटा फिल करेंगे ना, एंड देन जब हम रजिस्टर पे क्लिक करेंगे तो एक हल्का फुल्का कोड लिखना है जिससे यूजर ने जो भी डेटा लिखा होगा उसको हम यहाँ पे गेट करने वाले बेसिकली इस रूट पे, एंड उस डेटा को पाने के लिए भी सेम यही कोड होगा। मतलब हमें यहाँ पे तो कुछ भी चेंज नहीं करना है, समझ रहे हो, खाली हल्का फुल्का रिएक्ट में एक दो कोड लिखना बस। तो आप यही समझ लेना कि पोस्टमैन में जो कुछ भी मैंने फिल किया है ये आप समझ लो कि मैंने बेसिकली यहाँ पे फिल किया, क्योंकि दोनों सेम है, कोई डिफरेंस नहीं, चार पांच लाइन का डिफरेंस आएगा बस और कुछ नहीं, ठीक है। ऑलराइट गाइस, आई थिंक बहुत ही ज़्यादा बातें हो गई है, लेकिन बहुत ज़रूरी था ये सारी बातें बताना, वरना आपके माइंड में चलता रहता है यार इसका क्या काम, मुझे तो रिएक्ट के थ्रू चाहिए था, वो भी आएगा, ज़रूर आएगा, ठीक है। तो अभी ध्यान से देखो, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी पे मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया मुझे डेटा आ रहा है, बस मुझे ये डेटा क्या करना है, मुझे डेटाबेस पे स्टोर करवाना है, ठीक है। अभी कैसे होगा देखो, अब बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, अब बहुत ध्यान से देखना आप लोग, ठीक है। ये मैंने जानबूझ के एज इट इज रखा हुआ है, यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड मैंने आपको बता दिया we will use the promises, and if you don't know what is promises तो आपको ये जावास्क्रिप्ट इन 16 आवर्स वाली वीडियो देखनी पड़ेगी, उसमें मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया।
तो सबसे पहले गाइस मैं क्या कर सकता हूँ, instead of request dot body, what if कि मुझे मेरे कंसोल पे सिर्फ और सिर्फ यूजर का नाम एंड then email चाहिए, सिर्फ नाम और ईमेल मुझे दिखाना है, ठीक है। तो उसके लिए पता है मैं क्या कर सकता हूँ, request dot body dot and boom guys name, इस तरीके से, ठीक है। मैं इसको वन मोर टाइम कॉपी कर सकता हूँ बिकॉज कंसोल का कोई लिमिट नहीं है ना कि आप इतने ही बार कर सकते हो, आप कितनी भी बार लिख सकते हो, राइट। कंट्रोल एक सेकेंड, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, ठीक है। अभी ध्यान से देखना, यहाँ पे नॉर्मल है, एक सेकेंड में यहाँ पे चलूंगा एंड सेंड पे क्लिक कर दूंगा। दी मोमेंट मुझे सभी के सभी डेटा मिलने वाले हैं यहाँ पे। एंड गाइस आप देख सकते हो बहुत क्लियरली मुझे Vinod and then Thapa at the rate technical dot com है, देखो यहाँ पे, क्योंकि मुझे नेम एंड ईमेल मैंने बस यही दो चीज़ लिखी थी, है कि नहीं। आई होप आपको पता चल रहा होगा मैं क्यों बता रहा हूँ। एंड इसको लिखने का अब एक और तरीका है, ठीक है। अब इसको लिखने का एक और तरीका है बिकॉज वो हमने E S six ECMAScript 2015 में देखा था एंड अगेन उसके लिए आपको ये वीडियो देखना पड़ेगा। इसमें मैंने ECMAScript भी बताया हुआ है, एसिंक्रोनस सब कुछ आपको मिलेगा, तो वो भी इसी वीडियो में आपको कंप्लीट मिल जाएगा। तो ECMAScript 2015 ES6 में ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्चरिंग करके हमारे पास एक you know प्रॉपर्टी आई थी and that is super duper easy const. Suppose अगर कल के दिन क्या होगा, देखो नेम के लिए मुझे request dot body dot name लगा, request dot body dot email लगा, उसी तरीके से मेरे को तो फ़ोन भी लिखना पड़ेगा, वर्क भी लिखना पड़ेगा, password and then confirm password. तो मुझे इन सब के लिए request dot body dot request dot body dot, समझ रहे हो कितना हेक्टिक वाला काम है। तो क्यों ना कुछ ऐसा हो जाए कि मैं सिर्फ नेम लिखूं और मुझे मेरा नेम यहाँ पे मिल जाए, जैसे ये मिल रहा है मुझे। तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ गाइस, वो मैं नहीं कर सकता, लेकिन आफ्टर ECMAScript 2015 बहुत ईजिली कर सकता हूँ। C O N S T const, ये मेरा you know object destructuring कर रहा हूँ एंड यहाँ पे सिंपली मैं क्या लिख दूंगा इस तरीके से रिक्वेस्ट, एक सेकेंड, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी, ठीक है। एंड नाउ यहाँ पे it will be like name, email, spelling सही लिखना है, बस इतना आपको याद रखना है। एंड वो मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि गाइस ये एग्जैक्टली आपका ये जो भी है ना, लाइक हमने जब यहाँ पे डिफाइन किया था, याद है, तो उससे मैच होना बहुत जरूरी है। लाइक फ़ोन है तो फ़ोन, मतलब एकदम मैच होना जरूरी है एकदम अच्छे से। सो नेम, ईमेल एकदम अच्छे से ध्यान देना यहाँ पे। एंड देन आपका आएगा यहाँ पे सिंपली फ़ोन नंबर, ठीक है। देन आएगा आपका वर्क, देन आएगा आपका पासवर्ड एंड देन यहाँ पे आएगा आपका confirm password. This is it. Control S save कर देता हूँ, थोड़ा सा कम जूम। अभी अब मुझे पता है क्या करना है, मुझे सिर्फ इसी को ही कॉपी करना है। एंड नाउ अब मैं सिंपली यहाँ पे नेम एंड देन अब सिंपली यहाँ पे अगर मैं देखो इस तरीके से ईमेल करूँगा, कंट्रोल एस सेव, यहाँ पे मैं चल के सेंड पे क्लिक कर दूंगा। Sending request as it is रहेगी क्योंकि यहाँ पे मैं कुछ कर नहीं रहा हूँ और मैं रेस्पॉन्स डॉट जेसन पे कुछ दिखा भी नहीं रहा हूँ, इसलिए वो सेंडिंग है। बट द बेस्ट पार्ट ये है एंड बूम गाइस सी, मैं यही आपको दिखाना चाहता था, that is Vinod and then Thapa technical, I mean Thapa at the rate technical dot com. तो जहां पहले मुझे request dot body dot name, request dot body dot email लिखना पड़ रहा था, अब मैं simply name and then email लिख के वो डेटा यूजर जो भी फिल कर रहा है, चाहे मेरे पोस्टमैन पे हो या चाहे मेरे रिएक्ट वाले फॉर्म पे हो, उसको मैं गेट कर सकता हूँ। समझ रहे हो? तो इतना ज़्यादा सिंपल था ये, ठीक है।
अब इसको एज इट इज़ रखता हूँ वरना वो वहाँ पे चलता रहेगा। चलो ठीक है, देखो अब मुझे क्या करना है, मैंने इस तरीके से डेटा सारे गेट कर लिए, ठीक है। इसको इन सबको अब मैं हटा देता हूँ, मैं जितना नीट एंड क्लीन हो सके उतना रखने की कोशिश करूँगा, ठीक है। इसको भी मैं हटा देता हूँ फिलहाल अभी। देखो मैंने जो भी यूजर ने डेटा फिल किया उन सब की फील्ड्स का डेटा मैंने गेट कर लिया बहुत ईजिली। अभी मुझे क्या करना है, सबसे पहले मेरा काम क्या होगा, वैलिडेशन यूज़ करना। आई I mean mean, मैं नहीं चाहता कि यूजर एक भी फील्ड को एम्प्टी छोड़ दे, तो मैं उनको एरर दिखाना चाहूँगा, ठीक है। एंड I know आप में से शायद मुझे you know Telegram link पे भी पूछा था कि ईमेल का वैलिडेशन किस तरीके से होगा, चाहे वो फ्रंट एंड हो या बैक एंड में। तो गाइस अगर आप वो वीडियो देख रहे हो एंड आपका वो अगर डाउट था तो I hope आप आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पे देखो बहुत सिंपल है, हाँ क्या करना बेसिकली, इफ अगर नेम नहीं है तो इसका मतलब ये सिंपल। तो एक काम कर सकता हूँ, मैं इन सबको कॉपी करूँगा, तो ये वाला जो पार्ट दिखाई दे रहा है, ठीक है, इसको मैं इस तरीके से करूँगा, control D control D control D control D and tick, बस परफेक्ट। एंड यहाँ पे मैं एक तरीके से इस तरीके से ऐड कर दूंगा, तो कितनी <laughs> इजीली सब एक ही बार में हो गया है कि नहीं। एंड now अब ये जो भी आपको दिखाई दे रहा है, अगेन इसको मैं कॉपी करूंगा क्योंकि इसकी नीड नहीं है मुझे, मैं यहाँ पे चल के और ऑपरेटर यूज़ कर दूंगा, ठीक है। And now what is this और ऑपरेटर, it means इधर ये, नहीं तो ये, नहीं तो ये, नहीं तो ये, इनमें से अगर कोई भी एक अगर नहीं होता है मतलब वो एरर देने वाला है। And again if you don't know the difference between or operator and then and operator, then I highly recommend again आपको ये वीडियो देखना पड़ेगा, क्योंकि ये mern है, ये एडवांस इसमें छोटी छोटी डिटेल हम नहीं जा सकते जो बच्चों वाली बात हो, तो ये वीडियो आप देख लीजिएगा, आपको सब पता चल जाएगा, ठीक है। सो अगर यूज़र ने गलती से एक भी फील्ड को फिल नहीं किया तो हम डायरेक्टली रिटर्न कर देंगे, मतलब भाई आगे देखने का ही नहीं, सीधा निकलो यहाँ से, डेटा फिल करो, इसका मतलब simple. So response dot status देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। फिलहाल अभी मैं जानबूझ के नहीं दूंगा स्टेटस, ताकि आप लोगों को ये दिखाऊं कि अगर आप नहीं लिखते हो तो क्या होता है, ठीक है, वो देखना ज़रूरी है। जेसन, ठीक है। एंड यहाँ पे सिंपल वही है जैसे मैंने कल के दिन आपको मैसेज दिखाया था, नाउ वी हैव एरर. एक सेकेंड, ये डायरेक्ट ऑटोमेटिक आ जाता है। एरर पे मैं चलता हूँ, यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हो, लाइक आप कुछ भी लिख सकते हो, आप अच्छे से लिख देना, बस मैं तो नॉर्मल लिख रहा हूँ एरर, ठीक है। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ, एटलीस्ट चलो मैं इतना एक बार ट्राई करता हूँ क्या होता है, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, अब भी लेट्स से कि मैंने नेम ही फिल नहीं किया, मैंने नेम नहीं रखा, ठीक है। अब अगर मैं सेंड पे क्लिक करूंगा and boom guys, see error, please fill the field, I mean हाँ field, <laughs> I mean both are same यार स्पेलिंग बोलने में भी, लेकिन मुझे एटलीस्ट से एरर आ गया। हाँ अब देखो मैंने जानबूझ के आपको इस समय कहा था कि मैं स्टेटस कोड नहीं लिखने वाला हूँ, एंड उसका रीज़न मैं अभी आपको बताता हूँ, देखिए। एंड एक और चीज़ बताना चाहूँगा, यहाँ पे अब डेटा मिलने वाला नहीं है कंसोल पे, क्योंकि हम देख नहीं रहे कंसोल में कुछ भी, ठीक है। लेकिन देखने वाली बात यह है कि भले ही ये एक एरर है, राइट, एंड अगर आपको याद होगा errors are mostly you know उसका अगर हम स्टेटस कोड देखेंगे मे बी वो क्लाइंट एरर हो सकता है, मे बी वो सर्वर एरर हो सकता है, बट एरर का जो रेंज स्टार्ट होता है वो 400 से स्टार्ट होता है। And again if you don't know, अब मैं ये नहीं बोलूँगा वीडियो देखिए, मेरे पास ऑलरेडी यहाँ पे देखो इसका लिंक शेयर कर दूंगा, बहुत अच्छे से इन्होंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है। देखो क्या है रीडायरेक्ट, क्लाइंट का एरर एंड देन सर्वर का एरर।
यहाँ पे सर्वर का कुछ लेना देना नहीं, यहाँ पे क्लाइंट का एरर है, ठीक है। एंड वो एरर क्या है कि क्लाइंट ने, यूज़र ने डेटा को फिल्ड ही नहीं किया, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, उसके लिए गाइस सिंपली हम चलेंगे यहाँ पे, ये देखो, लेकिन मैं ये वाला ऐड करने वाला, that is the request was well form but was unable to followed due to semantic errors. मतलब रिक्वेस्ट सब कुछ सही है, यहाँ पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं, सब कुछ सही है, बट प्रॉब्लम ये हुआ कि भाई ने एक फील्ड ही फिल नहीं किया, ठीक है। सो मैं चलूँगा देखो यहाँ पे रेस्पॉन्स, ठीक है, it's super duper easy, status simple, response dot status से लिखना है। पहले इंडिविजुअली लिखते थे लेकिन अब हम एक साथ इनको ज्वाइन करके लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे फिर मैं डॉट लगा दूंगा एंड यहाँ पे 422, दिस इज इट, बात खत्म। 422 मतलब ये वाला एरर है, ठीक है। अब कंट्रोल एस सेव करता हूँ, मैं पोस्टमैन पे चलूँगा। अब अगर मैं रिक्वेस्ट क्लिक करता हूँ एंड फाइनली, जी हाँ गाइस, फाइनली आप देख सकते हो स्टेटस कोड पहले 200 दिखाई दे रहा था, बट नाउ अब ये हमें 422 दिखाई दे रहा है, अनप्रोसेसेबल एंटिटी। एंड वो एरर का नाम भी देखो यहाँ पे भी सेम वही चीज़ बता रहा है जो हमें यहाँ पे बता रहा था, है कि नहीं। चलो एटलीस्ट इतना हमारा काम हो गया, हमने वैलिडेशन हल्का इतना तो भी देख ही लिया, ठीक है। अभी मुझे डेटा को डेटाबेस पे स्टोर करवाना, ठीक है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है डेटाबेस को स्टोर करने से पहले कि ये चेक करना कि यूज़र ऑलरेडी एग्जिस्ट है या नहीं, बिकॉज हम क्या कर रहे हैं, हम यूज़र का रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं, मतलब फर्स्ट टाइम यूज़र रजिस्ट्रेशन करने वाला है। तो इसका सिंपल मतलब है कि इससे पहले यूज़र ने कभी रजिस्ट्रेशन नहीं किया होगा, मतलब उसके email, mobile number must be unique, वो एकदम यूनिक होना जरूरी है, ठीक है। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ, देखिए मैं यहाँ पे चलता हूँ। सबसे पहले अब दो चीज़ें मुझे लगेगी एंड डैट इज़ कि अब मुझे मेरा ये डेटाबेस से जो मेरा कनेक्शन वाला पार्ट है वो लगेगा। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ रिक्वायर, ठीक है, सिंगल कोट डबल कोट आप कुछ भी दे सकते हो, forward slash database forward slash मेरा ये कनेक्शन। सो मेरा कनेक्शन हो गया। मुझे यहाँ पे मेरा ये जो यूज़र स्कीमा में मैंने ये जो यूज़र को एक्सपोर्ट किया हुआ है, क्योंकि इसके अंदर मैंने सब कुछ मेंशन किया हुआ था, तो उसको मुझे क्या करना है यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा, बेसिकली रिक्वायर करना पड़ेगा, ठीक है। सो कॉन्स्ट मेरा user will be equal to require, ठीक है। यहाँ पे मैं चल के लिखता हूँ रिक्वायर, परफेक्ट। यहाँ पे मैं चल के देखो डॉट डॉट फॉरवर्ड स्लैश लिखना पड़ेगा, models forward slash user schema, this is it. Now इस यूज़र के पास सारे डेटा है, इसकी मदद से मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ, ठीक है। अब ध्यान से देखिए आप, now with the help of this user मैं ये पता लगा सकता हूँ फाइंड वन, ये मेथड हमने ऑलरेडी मोंगो डीबी में देख चुका है, प्लीज़ उस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा, लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। मैं यहाँ पे चलूँगा सिंपल इस तरीके से, पैरेंथेसिस दिया है मैंने। Now I will go with curly braces. Already ये जो ईमेल है, आई I mean mean, मेरे डेटाबेस पे जो भी ईमेल है, ये आप कह सकते हो ये वाली जो भी ईमेल हमने डिफाइन किया है यूज़र का, क्या वो ईमेल इस ईमेल से मेल खाता है या नहीं। ये वाला जो है लेफ्ट साइड का वो मेरे डेटाबेस का ईमेल वाला फील्ड है। अभी जो मैं राइट साइड में लिखने जा रहा हूँ वो होगा वो वाला ईमेल जो यूज़र फिल कर रहा है रजिस्ट्रेशन करते समय, ठीक है।
अगर ये ईमेल मैच कर गया it means कि ईमेल ऑलरेडी एग्जिस्ट, समझ रहे हो, क्योंकि ये मैच करना ही नहीं चाहिए क्योंकि रजिस्ट्रेशन की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। तो गाइस अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं जाऊँगा dot and then then, because ये हमें प्रॉमिस रिटर्न कर रहा होता है, ठीक है। प्लीज प्रॉमिस वाली वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। प्रॉमिस में दो ही चीज़ होगा, इधर फुलफिल्ड और नहीं तो रिजेक्टेड। मतलब अगर आप अपने दोस्त को ये प्रॉमिस करते हो कि आज से ठीक एक साल बाद मैं तुमको इस जगह पे मिलने वाली हूँ या मिलने वाला हूँ, समझ रहे हो, क्या होगा आफ्टर वन ईयर, क्या ही होगा, दो ही चीज होगा ना। प्रोबेबिलिटी कितनी, फिफ्टी फिफ्टी है, इधर आप मिलने जाओगे या नहीं मिलोगे, बात खत्म। एक साल बाद आप उसको उस जगह पे मिलोगे या तो नहीं मिलोगे और कुछ हो ही नहीं सकते, यही दो चीज़ है। यहाँ पे भी वही है, अगर आपने ये रिक्वेस्ट किया डेटाबेस पे कि हाँ डेटाबेस आपके पास जो ईमेल है, क्या वो ईमेल यूजर ने जो फिल किया उससे मैच करता है या नहीं, ऑब्वियसली दो रीजन होगा, हाँ नहीं तो ना, बात खत्म। हाँ मतलब फुलफिल्ड, ना मतलब रिजेक्टेड। तो अगर, अगर वो फुलफिल्ड हो गया, अगर वो ईमेल मिल गया, तो then के अंदर उसका रेस्पॉन्स हमें मिलने वाला है। तो मैं यहाँ पे सिंपली लिख सकता हूँ इस तरीके से यूजर एग्जिस्ट, या आप डायरेक्टली अगर आपको ये लग, ना भी लगे तो आप डायरेक्टली रेस्पॉन्स लिख दीजिए, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन मैं जानबूझ के यूज़र एग्जिस्ट लिख दे रहा हूँ एंड I think इसकी स्पेलिंग सही है ये, <laughs> ठीक है। मैं एग्जिस्ट लिख दे रहा हूँ, इसका मतलब ये कि यूज़र ऑलरेडी प्रेजेंट है। यहाँ पे आप पता है आपको क्या करना है, इस तरीके से जब आपने लिखा इसको तो यहाँ पे आपको अब इस तरीके से फैट एरो फंक्शन इसके अंदर चिपका देना है। Then के अंदर आपको फैट एरो फंक्शन चिपका देना है। एंड if अगर यूज़र एग्जिस्ट करता है, अगर वो मेल आई मीन वो जो ईमेल अगर मैच कर गया, तो अगेन क्या करना है गाइस, हमें ऑन the spot निकलना है, एप्लीकेशन से बाहर निकल के यूज़र को बोलना है भाई प्लीज़ ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो चुका है ये नंबर, आई मीन ये जो ईमेल आईडी है। तो यहाँ पे आपको ईमेल ऑलरेडी एग्जिस्ट इस तरीके से लिख देना, ईमेल ऑलरेडी एग्जिस्ट, ठीक है, सिंपल। मेरा इतना काम हो गया, control S, this is it. तो एटलीस्ट हमने इतना तो भी चेक कर लिया, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ, इसको एज इट इज़ रखता हूँ। अब ध्यान से देखना, अब क्या, एक सेकेंड, अब आपको बहुत ध्यान से देखने वाली बात यह है कि अगर यूज़र एग्जिस्ट नहीं करता है इट मीन्स कि यूज़र फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन कर रहा है, ठीक है। देन उस समय क्या करना होगा गाइस, मुझे उनका अपना खुद का एक डॉक्यूमेंट क्रिएट करवाना है, ठीक है। तो अब मैं डायरेक्टली यहाँ पे तो क्रिएट कर नहीं सकता, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, हमारे पास एक मेथड है सुपर डुपर ईजी, तो उसके लिए देखो कॉन्स्ट, ये मेरा यूज़र बेसिकली न्यू यूज़र होगा, सो न्यू, तो मैं इस तरीके से गाइस न्यू कीवर्ड की मदद से यूज़र का इंस्टेंस क्रिएट करने वाला हूँ यहाँ पे। एंड मैं डायरेक्टली चाहूँ तो यहाँ पे पता है रिक्वेस्ट डॉट बॉडी भी लिख सकता हूँ। मैंने इतना लिखा एंड मैं अगर सिंपली डॉट सेव लिख दूंगा मेरा काम हो जाएगा। लेकिन समटाइम्स what you want ना कि भले ही सौ फील्ड हो लेकिन मुझे सिर्फ तीन डेटा ऐड करना रहा तो वो मैं रिक्वेस्ट डॉट बॉडी करके नहीं कर सकता, because request dot body it means जितने भी डेटा है आपको, जितने भी डेटा यूजर फिल करा वो सब के सब ऑटोमेटिक चले जाएंगे, जो कि सही नहीं है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, कर्ली ब्रेसेस इस तरीके से, एंड ये जो कुछ भी डेटा आपको दिखाई दे रहा है इसको मैं करूँगा कॉपी एंड देन यहाँ पे मैं कर दूंगा इस तरीके से पेस्ट। मेरा बात खत्म, आई मीन मेरा काम खत्म। एक्चुअल में वो इस तरीके से नहीं दिख रहा होता, वो आपको कुछ ऐसे दिख रहा होता है, नेम का नेम, I mean email का ईमेल। आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? एक्चुअल में वो ऐसा हो रहा होता है क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है ना, ये जो नेम है वो डेटाबेस पे जो आपको लेफ्ट साइड में जो दिखता है एज अ फील्ड वो वाला नेम है, एंड यहाँ पे जो राइट साइड में आपको नेम दिखता है वो बेसिकली यूजर ने कौन सा डेटा फिल किया है नेम वाले इनपुट में वो होता है। लेकिन दोनों के दोनों सेम है ना, ईमेल ईमेल नेम नेम, आपको याद है। And if both the key and the value are same then no need to write both at the same time. आप कोई एक लिख सकते हो, आपका काम हो जाएगा। तो अगेन ये आप कह सकते हो कि ये भी ऑब्जेक्ट का ही एक न्यू प्रॉपर्टी जो ECMAScript 2015 में इंट्रोड्यूस करवाया गया था। यहाँ पे हम डिस्ट्रक्चरिंग नहीं बोल सकते, लेकिन ये एक प्रॉपर्टी अगर की एंड वैल्यू सेम होते तो आप डायरेक्टली कोई एक लिख दीजिए, वो काम हो जाएगा आपका, ठीक है। नाउ एक चीज़ बस आपको ये ध्यान में रखना है कि ये वाला जो पार्ट है ये फिलहाल कोई हमें कोई प्रॉमिस या कुछ रिटर्न नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इसको मैं एज इट इज़ रख दूंगा। अब एक लाइन का मैं गैप देने वाला हूँ। अब ये जो यूज़र है इसमें यूज़र का सारा डेटा फील्ड हो चुका है, समझ रहे हो। Now it's like your one new document. तो उसको अब आपको क्या करना है, सेव करना है आपको अपने इस कलेक्शन के अंदर यूज़र वाला, ठीक है। सो मैं क्या करता हूँ, यूज़र डॉट सेव मेथड को आपको कॉल करना है। नाउ एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़, अगेन ये जो मेथड है it returns promises, promises return करता है, इट मीन्स अगेन आपको देन यूज करना पड़ेगा। Now with the help of then आप ये चेक कर सकते हो कि यूजर का डेटा सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हुआ या नहीं, ठीक है। नाउ गाइस अब मैं स्टेटस वाला पार्ट पहले लिखने जा रहा हूँ क्योंकि आपको ऑलरेडी पता चल ही चुका है 201, इट मीन्स डेटा क्रिएट हुआ है डेटाबेस पे। एंड देन मैं जेसन के थ्रू एक मैसेज दिखाना चाहूँगा and that is simple all right message, कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है, सक्सेसफुली, ऑल राइट परफेक्ट। इसको मैं कर देता हूँ control S save and then मैं यहाँ पे जाके डॉट कैच, इट मीन्स कि अगर सक्सेसफुली स्टोर नहीं हुआ, कुछ एरर आ गया, तो ये वाला जो पार्ट है वो उसको कैच कर लेगा, ठीक है। मैं जानबूझ के गाइस इसको मैं बहुत शॉर्ट तरीके से लिख सकता था फैट एरो फंक्शन में, लेकिन मैं जानबूझ के एकदम लंबा चौड़ा ही लिख रहा हूँ ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो। रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस, ठीक है, यहाँ पे चल के लिख दूंगा गाइस सेम 500, बिकॉज नाउ ये डेटाबेस का एरर है एंड डेटाबेस का 500 से स्टार्ट होता है, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं लिख दूंगा डॉट जेसन, ठीक है, यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस एरर लिखूंगा एंड दिस इज इट. अब आप अपना एरर लिख सकते हो, failed registered, all right, I think registered इतना इनफ रहेगा। कंट्रोल एस एफ सी, इतना मेरा काम हो चुका है। एंड एक और चीज़ रह गया गाइस, ये वाला जो देन आपको दिखाई दे रहा है, ये जब हम ये फाइंड वन वाली कमांड रन कर रहे थे, अगर ये कमांड ही रन नहीं हुआ, आई मीन कुछ एरर आ गया, तो उसको भी हम यहाँ पे कैच कर सकते हैं, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, सिंपली इसको भी मैं बहुत ईजिली कैच करवा सकता हूँ। सो कैच यहाँ पे सिंपली मैं चल के लिख दूंगा। अब तो गाइस बेसिकली मुझे पैरेंथेसिस लिखने की भी नीड नहीं है, ठीक है। अगर आपका सिर्फ एक ही आर्गूमेंट होता है, आई मीन एक ही अगर पैरामीटर होता है तो। एंड I think मैं यहाँ पे कुछ मिस्टेक कर रहा हूँ। हाँ चलो सही है, परफेक्ट। नाउ यहाँ पे डायरेक्टली आप लिख सकते हैं इस तरीके से console dot log and then error. Basically ये वाली जो एरर यहाँ पे मैंने कॉपी एंड then paste कर दी, control S save, this is it. इतना कोड आपको लिखना था, ठीक है। नाउ अब यूजर ने जो भी डेटा फिल किया वो आपके डेटाबेस पे जाके स्टोर होने वाला है। ऑलराइट सी इम्तिहान की घड़ी आ चुकी है। मैं क्या करता हूँ, ये जो पार्ट है इसको मैं थोड़ी देर के लिए कर देता हूँ डिलीट, क्योंकि इसकी मुझे कोई नीड नहीं है, ठीक है। ऑलराइट आप देख सकते हो एकदम परफेक्टली एम्प्टी है ये। कंट्रोल एस सेव करता हूँ। I hope आपको एक एक लाइन का मतलब पता चल गया होगा। यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये लाइंस। अभी आप देख ही सकते हो ऑलरेडी एरर पहले ही था, ठीक है। मैं वापस एज it is रख दूँ, वापस से मुझे एरर आ रहा है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं यहाँ पे तो कुछ होगा ही नहीं, क्योंकि कंसोल तो कुछ कर भी नहीं रहे। यहाँ पे मैं रिफ्रेश करना चाहूँगा, क्या डेटा सेव हुआ? ऑल राइट गाइस, नहीं हुआ, क्योंकि वो एरर आ चुका है वहाँ पे, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, अब मैं चाहूँगा कंप्लीट डेटा फिल करने के लिए। ऑल राइट, अब डेटा एकदम परफेक्ट है, कहीं पे कोई मिस्टेक नहीं है। सो गाइस अब मैं सिंपली सेंड बटन पे क्लिक करने वाला हूँ and boom guys, see message user register successfully. And the best part ये कि मुझे 201 वाला जो स्टेटस कोड है क्रिएटेड, मतलब हमारे डेटाबेस पे एक न्यू यूजर क्रिएट हो चुका है। इसका मतलब ये, अब ध्यान से देखना, दी मोमेंट मैं रिफ्रेश करूंगा एंड ये बहुत ऑसम वाला जो पल है वो आ चुका है। एंड फाइनली फाइनली आप देख सकते हो name, email, phone, work, password and then confirm password. So guys ये है ना ऑसम। एंड जब भी इस तरीके का डेटा सक्सेसफुल हो जाता है बहुत सुकून मिलता है कसम से। <laughs> You know मतलब कितना अच्छा लग रहा है कि हमने यहाँ पे देखो ना, अब खुद सोचो यार, पोस्टमैन वाले पार्ट में मैं डेटा फिल कर रहा हूँ, mern का मैं यूज़ कर रहा हूँ, बेसिकली रिएक्ट यूज़ नहीं किया, लेकिन फिर भी हमने इतना कुछ कोड लिख के मेरे ऑनलाइन वाला जो डेटाबेस है वहाँ पे डेटा स्टोर हो रहा है। ये तो बहुत हैरानी वाली बात है ना भाई। तो गाइस ऐसे हैरानी वाली बात ही होती है अगर हम एक डेवलपर होते हैं तो, and we are a developer right. तो कैसा लगा गाइस, ये था ना एकदम ऑसम। सो गाइस ये जो पार्ट है ये हमने किया with the help of promises. अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा कि हम इसको और शॉर्ट कैसे कर सकते थे और सिंप्लीफाइड कैसे कर सकते थे with the help of async await, जो कि एडवांस JavaScript का टॉपिक है। एंड जब हम बात करते हैं mern में तो गाइस आपको सारे के सारे एडवांस JavaScript के टॉपिक्स आना बहुत ही जरूरी है, it's a compulsory. मैं आपको लिख के देता हूँ। And if you don't know then कोई वरी नहीं है गाइस, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने एडवांस JavaScript के ऊपर पूरा सीरीज तो बनाया ही था, लेकिन ये जो JavaScript इन 17 आवर्स है इसमें भी मैंने from basic to advance then ECMAScript पूरा you know 2015 से 2020 तक का ऊप्स, मतलब बहुत सारे एसिंक्रोनस वाले जो कॉन्सेप्ट है सब मैंने एक ही वीडियो में एक्सप्लेन किया प्रोजेक्ट के साथ, इंटरव्यू क्वेश्चन के साथ। तो इस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिए, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। I hope guys आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आएगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताना, मुझे बहुत खुशी होगी क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट था ये गाइस। सो गाइस बताना चाहूँगा Instagram में प्लीज़ मुझे फॉलो कर लीजिएगा, ज़्यादा नहीं मुझे सिर्फ टेन के सब I mean subscriber बोल रहा हूँ मैं भी, <laughs> सिर्फ फॉलोअर्स चाहिए। एंड ये टेलीग्राम का ऑफिशियल लिंक है, जरूर चेकआउट कीजिएगा, ठीक है। एंड बताना चाहूँगा गाइस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। एंड अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया सो गाइस प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.
一江水弯弯。